नमस्कार दोस्तों, आपका फिर से स्वागत करता हूं अपने एक न्यू वीडियो में। दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप 2023 में पेटीएम में एक न्यू अकाउंट कैसे क्रिएट कर सकते हैं। जी यानी कि how to create new account in Paytm 2023। तो दोस्तों अगर आपको जानना है तो वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा। और इस वीडियो को मैं इसलिए बना रहा हूं क्योंकि हर साल पेटीएम में कुछ ना कुछ चेंजेस आते रहते हैं, अपडेट्स वगैरह आते रहते हैं और हर बार दोस्तों इसका जो प्रोसेस है वो चेंज होते रहता है। इसीलिए ये मैं वीडियो फिर से बना रहा हूँ ताकि आपको अच्छे से सारा कुछ समझ में आ जाए। तो वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा, मैं आपको ए टू जेड जानकारी देने वाला हूँ कि किसी को आप पैसे ट्रांसफर कैसे कर सकते हैं, अगर आपको कोई पैसे भेजता है तो उसको आप देख कैसे सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों इस वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए आपको बताता हूँ कि कैसे आप अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। दोस्तों Paytm account बनाने के लिए सबसे पहले आपको पेटीएम एप्लीकेशन अपने फ़ोन में इंस्टॉल करना है। लिंक मिल जाएगा आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे। तो जैसे ये इंस्टॉल हो जाती है आपको सिंपली दोस्तों इसको ओपन करनी है और यहाँ पे आपके फ़ोन में जितने सारे नंबर होंगे लगे हुए यहाँ पे आपको ऑटोमेटिक ये शो हो जाएगा। तो जो भी नंबर से आप बनाना चाहते हैं सिंपली उसको यहाँ पे सेलेक्ट करना है, एंटर करना है एंड जो यहाँ पे लिखा हुआ है नीचे प्रोसीड सिक्योरली, इस पर सिंपली क्लिक करके आपको अपना जो मोबाइल नंबर है वो वेरीफाई कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ फटाफट से वेरीफाई कर लेता हूँ। दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे ओटीपी मेरा आ चुका है, मैं सिंपली एंटर करता हूँ और देख सकते हैं यहाँ पे ऑटोमेटिक ये वेरीफाई हो चुका है। अब दोस्तों मेरा जो अकाउंट है वो सिंपली यहाँ पे ओपन हो चुकी है पेटीएम में। तो सबसे पहले जैसे आप इसमें लॉगिन होंगे तो कुछ इस तरह का आपको इंटरफेस मिलेगा। ये सिर्फ मैं अभी यहाँ पे साइन अप किया हुआ हूँ। यहाँ पे जब तक मैं अपने अकाउंट को लिंक नहीं करूँगा तब तक मैं पेटीएम एप्लीकेशन को यूज़ नहीं कर सकता, यानी कि किसी के पास भी पैसे ट्रांसफ़र भी नहीं कर सकता और पैसे रिसीव भी नहीं कर सकता हूँ। तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपना जो कोई भी बैंक अकाउंट होगा उसको पेटीएम एप्लीकेशन के अंदर लिंक करना पड़ेगा। उसके बाद आप सारे फीचर्स को यूज़ कर पाएंगे और वो भी मैं आपको आगे दिखाऊंगा कि कैसे आप किसी को भी पैसे भेज सकते हैं और कोई अगर आपको पैसे भेजता है तो उसको आप कहाँ पे देख सकते हैं, वो सारा कुछ दिखाऊंगा। तो जैसे आप इस तरह का इंटरफेस मिलता है सबसे पहले आपको अपना अकाउंट ऐड करना है। तो ऊपर जो प्रोफाइल दिखता है इस पर सिंपली क्लिक करना है। तो यहाँ पे जो नंबर है वो आपका दिख जाएगा और जो क्यूआर कोड है अभी ये नहीं दिख रहा है, क्योंकि ये इसलिए नहीं दिख रहा है कि आपको सबसे पहले अपना अकाउंट ऐड करना पड़ेगा। तो यहाँ पे जो नीचे लिखा हुआ दिख रहा है लिंक बैंक अकाउंट, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे जितने सारे बैंक्स हैं वो सारा बैंक आपको यहाँ पे दिखेगा। अब बहुत सारे जो है भाइयों का बैंक यहाँ पे अगर नहीं दिखता है तो ऊपर जो लिखा हुआ है एंटर द बैंक नेम, इस पर क्लिक करके आप अपना जो बैंक है उसको सर्च कर सकते हैं। तो जैसे आप सर्च करेंगे यहाँ पे आ जाएगा। तो मैं एसबीआई बैंक यहाँ पे लिंक करूंगा तो सिंपली इस पे आपको क्लिक करना अपने बैंक के नेम पे और जो आपका नंबर होगा वो यही होना चाहिए दोस्तों। और उसके बाद देख सकते हैं ऑटोमेटिक आपका जो नंबर है वो वेरीफाई हो जाएगा और आपका जो अकाउंट है यहाँ पे आ जाएगा। तो लिखा हुआ आ चुका है congratulation now receive money from any UPI app, यानी कि आप दोस्तों मेरा जो अकाउंट है वो ऐड हो चुका है, यानी कि लिंक हो चुका है। अब मैं किसी से भी पैसे रिसीव भी कर सकता हूँ और पैसे ट्रांसफर भी कर सकता हूँ। तो सिंपली आपको ओके गॉट it पे नीचे क्लिक करना है। अब दोस्तों देख सकते हैं मेरा जो अकाउंट है यहाँ पे आ चुका है और आपको सबसे पहले जब फर्स्ट टाइम अगर आप यहाँ पे आते हैं तो आपको पैसे भेजने के लिए अपना एक यूपीआई पिन सेट करना पड़ेगा, जो कि मैंने पहले ही सेट कर लिया है। और वो कैसे सेट होगा दोस्तों, यहाँ पे लिखा हुआ है चेंज पिन, तो आपको सिंपली चेंज पिन पे, मतलब मेरा तो चेंज पिन इसलिए आ रहा है क्योंकि मैंने पहले ही सेट कर रखा है। जब आप पहली बार आएंगे तो सेट पिन लिखा हुआ आएगा, तो आपको सबसे पहले इस पर क्लिक करना है। जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको जो आपका डेबिट कार्ड होगा यानी कि ATM Card होगा, सिंपली वो उसका नंबर डालना है। यहाँ पे जो है मंथ एंड ईयर डालना है और प्रोसीड पे क्लिक करना है। देन आपका जो पिन सेट करने को आएगा, आपको अपना पिन सेट कर लेना है। और एक चीज़ अगर और दिखाऊं तो देख सकते हैं यहाँ पे मेरा जो क्यूआर कोड है ये भी एक्टिव हो चुका है, यानी कि मैंने अपना जो अकाउंट है वो लिंक कर लिया है। अब मैं इसको बैक करता हूँ और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको यूपीआई मनी ट्रांसफर्स लिखा हुआ यहाँ पे दिख रहा होगा। अब आपको 3 से 4 5 ऑप्शंस मिलते हैं टोटली, जहाँ से आप किसी के पास भी पैसे ट्रांसफर कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे है स्कैन एंड पे, तो आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे जिसका भी क्यूआर कोड आपको मिलता है, जिसके पास भी पैसे भेजना है, सिंपली उसका क्यूआर कोड सर्च कर यहाँ पे स्कैन करना है। देन उसके बाद आप जो है मनी ट्रांसफर कर सकते हैं। उसके बाद जो सेकेंड ऑप्शन है, अगर आप किसी को आपको उसके मोबाइल नंबर के थ्रू पैसे भेजना है तो यहाँ पे लिखा हुआ चुका है जैसे टू मोबाइल और कॉन्टैक्ट, तो इस पर अगर आप क्लिक करेंगे तो जिसके पास भी आपको पैसे भेजना है सिंपली उसका कॉन्टैक्ट नंबर ऊपर आपको टाइप करना है एंड आपका जो आप जो उसको मनी ट्रांसफर कर सकते हैं मोबाइल नंबर के थ्रू। तो ये दूसरा ऑप्शन हो गया। तीसरा यूपीआई आईडी, अब बहुत सारी यूपीआई आईडी भी बहुत सारे लोगों के पास होता है। अगर कोई आपको बोलता है मैं मुझे मेरी यूपीआई आईडी पे ट्रांसफ़र कर दो पैसे, तो आप इस 3 नंबर वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करके भेज सकते हैं। अगर आपको डायरेक्टली किसी के बैंक अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र करना है तो टू बैंक और सेल्फ अकाउंट इस पर क्लिक करेंगे तो आप डायरेक्टली किसी के बैंक अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो ये सारा तरीका है पैसे ट्रांसफ़र करने का जब आपका अकाउंट बन जाता है। तो इस तरह से 2023 का दोस्तों इसमें बहुत सारे अलग-अलग फीचर्स भी हर साल ऐड होते रहते हैं, तो इसीलिए मैं आपको डिटेल में ये चीज़ बता रहा हूँ। अब अगर आपको किसी आपको कोई पैसा भेजा हुआ है और वो बोला आपको कि यार मैंने तुम्हारे पेटीएम में पैसा भेज दिया, तुम चेक कर लो, तो वो चेक कैसे करेंगे, इसके लिए आपको नीचे आना है। यहाँ पे लिखा हुआ चुका है जैसे बैलेंस एंड हिस्ट्री, तो सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको जिसने जिसने भी पैसे भेजे होंगे वो सारा हिस्ट्री आपको नीचे दिख जाएगा। जैसे कि देख सकते हैं मैंने यहाँ पे दोस्तों जो है अपने दूसरे अकाउंट से पैसा भेजा हुआ था 1 रुपया, तो ये मुझे यहाँ पे दिख रहा है। और अगर आपको अपना बैलेंस चेक करना है तो यहाँ पे चेक बैलेंस पे क्लिक करेंगे, आपका अपना यूपीआई जो पिन होगा उसको डालना है एंड उसके बाद आप यहाँ पे अपना जो बैलेंस है इसको चेक कर पाएंगे। तो इस तरह से दोस्तों आप जो है 2023 में अपना एक पेटीएम का न्यू अकाउंट बना सकते हैं एंड किसी के पास भी पैसे ट्रांसफर कर सकते हैं एंड साथ ही आप उससे पैसे रिसीव भी कर सकते हैं। तो आई होप कि आपको वीडियो अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर आपको वीडियो सच्ची इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो लाइक शेयर करते हुए चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी इनेबल कर लीजिएगा। तो चलिए मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।